हेलो एवरीवन, आप सभी का हमारे चैनल एग्जाम Calling में स्वागत है। फ्रेंड्स, हम एक जो न्यू सीरीज़ लेके आए थे C T T, U P T, S T T and S T E T की, आज उसी का दूसरा लेक्चर है। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट लेक्चर को देखना ना भूलें, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ये जो वीडियोज़ हैं वो NCERT की 21-22 की जो बुक्स हैं उन पर बेस्ड है और हम यहाँ पे पेपर वन की डिस्कशन करेंगे जो प्राइमरी के लिए होता है। उसमें जो environment science का पोर्शन है हम उसके इंपॉर्टेंट नोट्स देखेंगे। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। Gist of NCERT book, gist का मतलब होता है समरी। एक डिब्बा जिसमें मधुमक्खी पालन किया जाता है वह रुपये दो सौ का आता है, रुपये दो सौ का आता है तथा इस डिब्बे में से 12 किलोग्राम शहद निकाला जाता है। तो फ्रेंड्स, जो मधुमक्खी का जो डिब्बा होता है ये कितने का आता है? दो सौ रुपये का आता है और इससे 12 किलो तक शहद प्राप्त किया जा सकता है। एक इम्पॉर्टेंट फैक्ट और है फ्रेंड्स इसके साथ कि इसके सेवन पार्ट्स होते हैं, इसकी सेवन लेयर्स होती हैं। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए आगे बढ़ते हैं। रानी चींटी अंडे देती है जबकि सिपाही चींटियां बिल का ध्यान रखती हैं और काम करने वाली चींटियां भोजन ढूंढकर बिल तक लाती हैं। फ्रेंड्स, बिल्कुल सेम ऐसा ही मधुमक्खी के साथ भी होता है कि मधुमक्खी रानी चींटी जो होती है वो अंडे देती है जबकि सिपाही चींटियां बिल का ध्यान रखती हैं और कुछ काम करने वाली मधुमक्खियां भोजन ढूंढकर बिल तक लाती हैं। मतलब जो काम करने वाली जो मधुमक्खियां होती हैं वो फूलों से पराग निकाल करके अपने छत्ते तक लेके आती हैं। एक को आपको एक इम्पॉर्टेंट चीज़ और बता दूं कि ये पूछा भी जा चुका है कि कोंकणी कहाँ की भाषा है, तो याद रखिएगा कोंकणी गोवा की भाषा है, मराठी महाराष्ट्र की और कन्नड़ कर्नाटक की भाषा है। फ्रेंड्स, ये वेरी इंपॉर्टेंट है तो इसको आप याद कर लीजिए। और अगर और लैंग्वेजेस के बारे में अगर आप मुझे मैसेज करते हैं, कमेंट करिएगा कि आपको और क्या-क्या चीज़ें इसमें चाहिए, तो मैं आगे वीडियोस वैसे ही बनाती जाऊँगी। आंध्र प्रदेश में लोगों का एक समूह कैंप लगाता है। इस कैंप द्वारा कम उम्र की शादीशुदा लड़कियां, लड़कियों की उम्र अट्ठारह वर्ष और लड़के की इक्कीस वर्ष होनी चाहिए, वह फिर से स्कूल भेजने में मदद करते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो आंध्र प्रदेश के एक समूह है ये क्या करता है, जो शादीशुदा लड़कियां हैं जिनकी उम्र 18 वर्ष से कम हो और 21 वर्ष लड़के की 21 वर्ष से कम हो, उनको स्कूल वापस फिर से स्कूल भेजने में मदद करता है। तो ठीक है फ्रेंड्स, इसको याद रखिएगा। फिर से स्कूल भेजने वाला राज्य कौन सा है जहाँ पे एक ग्रुप है जो कैंप लगाता है, तो वो है आंध्र प्रदेश में। आंध्र प्रदेश के लोगों का एक समूह है। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। फेरी केवल केरल में प्रयोग होने वाली नाव का नाम है। इस नाव का नाम फेरी है क्योंकि केरल में पानी ज़्यादा है, वहाँ पे नहरें ज़्यादा हैं, नदियाँ ज़्यादा हैं, जिस वजह से वहाँ पे यातायात जो है वो नदी के द्वारा भी किया जाता है, उसके लिए नावों का सहारा लिया जाता है। ये फेरी नाव है, इसमें सौ लोग एक बार में बैठ सकते हैं। आगे देखते हैं फ्रेंड्स, कबड्डी को चेडुगुडु, हुतुतु, हाडुडू तथा छू किट किट आदि नामों से जाना जाता है। तो ये क्वेश्चन पहले भी बन चुका है फ्रेंड्स कि या पूछा जा सकता है हाडूडू कौन से गेम का नाम है या छू किट किट कौन से गेम का नाम है, तो आपको पता होना चाहिए वो कबड्डी का नाम है। कबड्डी बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल है। तो फ्रेंड्स कबड्डी जो है वो कहाँ का राष्ट्रीय खेल है? बांग्लादेश का। कबड्डी में बारह खिलाड़ी होते हैं। कितने फ्रेंड्स खिलाड़ी होते हैं? बारह। जब और उसमें सात जो होते हैं वो कोर्ट में खेलते हैं और पांच जो होते हैं वो रिजर्व होते हैं। ये याद रखिएगा फ्रेंड्स, मैं इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको फैक्ट्स बताती जा रही हूँ। यह खेल आमतौर पर बीस बीस मिनट के दो हिस्सों में खेला जाता है। कितने मिनट के दो हिस्सों में खेला जाता है? बीस बीस मिनट के। पूरे मैच की निगरानी आठ लोग करते हैं। कितने लोग करते हैं? आठ लोग करते हैं। एक रेफरी, दो एम्पायर, दो लाइंसमैन, एक टाइम कीपर, एक स्कोर कीपर और एक टीवी एम्पायर। तो फ्रेंड्स इसमें क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है कि निगरानी कितने लोग करते हैं? तो आठ लोग करते हैं। और ऐसे भी पूछा जाता है कि लाइंसमैन कितने होते हैं, तो दो लाइंसमैन होते हैं। आपको याद रखना होगा, उनकी संख्या याद रखनी होगी कि कितनी किसकी संख्या लिखी हुई है। ठीक है, वो एक दो तीन चार करके डाल देंगे, आपको उसमें सही ऑप्शन पर टिक करना है। पिछले तीन एशियाई खेल में कबड्डी को शामिल करने से जापान और कोरिया जैसे देशों में भी कबड्डी की लोकप्रियता बढ़ी है। पिछले तीन सालों का मतलब है कि पास्ट थ्री ईयर, मतलब पहले तीन साल पहले एशियाई खेलों में, किसमें? एशियाई खेलों में कबड्डी को शामिल किया गया, जिस वजह से उसको देख करके जापान और कोरिया के लोग भी इस पर इम्प्रेस हुए और उसको अडॉप्ट किया। ठीक है, तो क्या क्या क्वेश्चन बनता है, एशियाई खेल में कितने साल पहले गई है कबड्डी? तो तीन साल पहले गई है। और इससे प्रभावित कौन कौन से देश हुए? तो जापान और कोरिया हुई है। कर्णम मल्लेश्वरी एक वेट लिफ्टर है जो आंध्र प्रदेश की रहने वाली है। कर्णम मल्लेश्वरी कौन है? तो एक वेट लिफ्टर है जो कि कहाँ रहती हैं? आंध्र प्रदेश की रहने वाली हैं। ठीक है, वो एक बार में 130 किलोग्राम वजन उठाती हैं। फ्रेंड्स एक बार में कितने किलो वजन उठाती हैं? 130 बार। उन्होंने भारत के बाहर नब्बे सॉरी उनतीस मेडल जीते हैं। कितने फ्रेंड्स जीते हैं? ट्वेंटी नाइन, उनतीस मेडल जीते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। फूलों की घाटी उत्तराखंड राज्य में स्थित है, जहां केवल कुछ हफ्तों के लिए फूल खिलते हैं। ये घाटी फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर है और इसके इसमें कई वीडियो मतलब आप कई मूवीज़ की शूटिंग भी वहाँ पे हुई हैं। इसमें से क्वेश्चन जो बनता है वो ये बनता है कि फूलों की घाटी किसको कहा गया है? तो उत्तराखंड राज्य को कहा गया है। किसको कहा गया है फ्रेंड्स? उत्तराखंड राज्य को कहा गया है। आगे बढ़ते हैं। मधुबनी पेंटिंग बिहार से संबंधित है। बिहार में मधुबनी नाम का एक जिला है। त्योहारों और खुशी के मौके पर वहाँ की दीवारों पर आंगन में इसी प्रकार के चित्र बनाए जाते हैं। मधुबनी डिज़ाइन पिसे हुए चावल के घोल में रंग मिलाकर बनाए जाते हैं। इन्हें बनाने के लिए हल्दी, नील, फूल, पेड़ों के रंग, का आदि का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, अब हम इसके जो क्वेश्चन बनते हैं उस पर जाते हैं। तो मधुबनी पेंटिंग कहाँ की है? बिहार की है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है। बिहार में मधुबनी नाम का जिला है। ठीक है, मधुबनी नाम का क्या है? बिहार में एक जिला है। ठीक है, त्योहारों और खुशी के मौके पर वहाँ की दीवारों पर आंगन में इसके चित्र बनाए जाते हैं। मधुबनी डिज़ाइन किससे बनती है? तो चावल के घोल में रंग मिलाकर बनाई जाती है। चावल के घोल में रंग मिलाकर बनाए जाते हैं। उन्हें बनाने के लिए हल्दी, नील, फूल, पेड़ों के रंग आदि का इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, इन चीज़ों को याद रखिएगा जो जो मैं आपको इम्पोर्टेंट करवा रही हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। मूल रूप से इस पेंटिंग को झोपड़ियों की दीवारों पर किया जाता था, लेकिन अब यह कपड़े, हाथ के बने कागज और कैनवस पर भी किया जाता है। इस पे क्वेश्चन ये बनता है कि पहले किस पे किया जाता है, तो ये झोपड़ी की दीवारों पर बनाई जाती थी। ठीक है, ये मूल रूप से झोपड़ी की दीवारों पर बनाई जाती है, पर अब कपड़ों पर भी पेंटिंग की जाती है, हाथ के बने कागज़ पे भी बनाए जाते हैं और कैनवास पर भी बनाए जाते हैं। मधुबनी पेंटिंग सामान्यतः भगवान श्री कृष्ण, रामायण के दृश्यों जैसे भगवान की छवि छवियों और धार्मिक विषयों पर आधारित है। इतिहास के अनुसार इस कला की उत्पत्ति रामायण युग में हुई थी, जब सीता के विवाह के अवसर पर उनके पिता राजा जनक ने इस अनूठी कला से पूरे राज्य को सजाने के लिए बड़ी संख्या में कलाकारों का आयोजन किया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे क्या है, मधुबनी सामान्यतः किस पर बेस्ड पेंटिंग बनाती है, तो वो श्री कृष्ण और रामायण जी के, रामायण के दृश्यों पर और भगवान की छवियों तथा धार्मिक विषयों पर बनी होती है, जो पौराणिक मधुबनी है। ठीक है, पहले पुरानी वाली मधुबनी। ठीक है, फिर उसके इतिहास के अनुसार इस कला की उत्पत्ति रामायण युग में हुई थी। कौन से युग में हुई थी? रामायण युग में हुई थी, सीता जी के विवाह के अवसर पर। ठीक है, सीता जी के विवाह के अवसर पर हुई थी, ये भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक, और इसके पिता राजा जनक ने अनूठी कला के पूरे राज्य में सजाने के लिए बड़ी संख्या में कलाकारों का आमंत्रण दिया था, बुलाया था। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। खासकर मिथिला, चूँकि मिथिला क्षेत्र में इस पेंटिंग की शैली की उत्पत्ति हुई है, इसलिए इसे मिथिला चित्रों की के रूप में भी जाना जाता है। मधुबनी को और किस नाम से जाना जाता है? मिथिला के रूप से। क्यों? क्योंकि इसकी उत्पत्ति मिथिला में हुई थी। ठीक है फ्रेंड्स, ये ये मैंने एक पेंटिंग भी लगाई हुई है, ये विवाह का दृश्य है राम जी और सीता जी का, तो ये आपको दिखाया है। आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स। उत्तर प्रदेश में कचनार के फूलों की सब्जी, केरल में केले के फूल के पकौड़े बनाए जाते हैं। मैं आपको ये कचनार के फूल की मैंने एक फ़ोटो लगाई है और ये केले के फूल की लगाई है। तो जो कचनार का फूल है वो यूपी में बहुत उगता है, जिसकी वजह से उसकी सब्जी बनाई जाती है। ठीक है, और केरल जो होता है, केरल में केले की बहुत उत्पत्ति होती है, इस वजह से वहाँ पे केले के देखिए सब्जी भी बनाई जाती है और पकौड़े भी बनाए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। Thank you friends, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को और लोगों में शेयर करें। अगर आपको हमारी वीडियो से रिलेटेड कोई कमेंट करना है तो प्लीज़ कमेंट करें, क्योंकि कमेंट से हमें प्रोत्साहन मिलता है। Thank you friends, have a nice day.